मैगी Khana Khazana देखने वालों को Sanjeev Kapoor का प्यार भरा नमस्कार। आज कुछ ऐसी रेसिपीज जो साउथ इंडिया में, वेस्ट इंडिया में, ईस्ट इंडिया में बहुत खाई जाती है। चाहे एक ऐसी चीज जो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट खाई तो सब जगह जाती है, लेकिन नॉर्थ में कम खाते हैं, चावल कम खाते हैं। खाते तो हैं लेकिन हम गेहूं ज्यादा खाते हैं, बाकी जगह चावल ज्यादा खाते हैं। स्टेपल डाइट चावल की होती है और नॉर्थ में चावल संडे के संडे मना करते हैं। <laughs> जी हाँ, हमारे घर में ऐसे होता था, लेकिन आज संडे को सिर्फ चावल ही चावल। और पहली जो डिश है बहुत स्पेशल है, ये है चावल की एक आलू के साथ में डिश Varhadi. इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए ये कोकोनट, ये सूखा वाला नारियल ग्रेट करके वो हम इस्तेमाल करेंगे। और ये देखिए, इसे आप भून लें, लेकिन भूनते समय एक चीज़ ध्यान रखें कि ये जलना नहीं चाहिए, बहुत जल्दी जल जाता है। और चाहें तो ये जो कोरिएंडर सीड्स हैं वो भी साथ में इसमें डालकर भून लें। नारियल हमारा यहाँ पर पक रहा है, पानी में आलू डले हुए हैं तो पानी तो इसमें से निकाल लेते हैं। पानी में क्यों डालते हैं आलू को? ताकि काले ना हो, लाल ना हो। ऑक्सीडेशन, जैसे लोहा लाल हो जाता है ना, जंग लग जाता है ऑक्सीडेशन की वजह से, ये भी उसी वजह से होता है। तो ऑक्सीडेशन ना हो उसके लिए पानी में डाल के रखते हैं। अच्छा, भूनने के साथ मुझे ध्यान आया कि एक और चीज हमें भूननी है, नहीं भूननी नहीं है, तलनी है एक्चुअली, और वो तलने हैं काजू। काजू को थोड़ा सा पैन के अंदर घी या तेल में तल लेते हैं, लेकिन पहले इसको बाहर निकालते हैं, तब तक गरम करते हैं और घी या तेल। और ये जो काजू हैं ये भी तैयार होंगे। काजू को भी पकाना है, आलू को भी पकाना है, तो दोनों पक रहे हैं। तब तक कुछ थोड़ी सी चीजें और, अदरक, हरी मिर्च, दालचीनी और हरा धनिया, ये चीजें डालकर इसमें मिक्स करें, पानी डालें, पीसें। ये देखिए, ये पेस्ट मैंने तैयार करी हुई है इन सब चीजों की। ये काजू भी हो गए हैं, इसको हम निकाल लेते हैं और ये जो घी है ये इसमें डाल देते हैं। अच्छा, इसके साथ में और क्या करना है? इसके साथ में हमें चाहिए चावल, और चावल जो है करीब एक घंटे तक पानी में भिगोएं, उसके बाद पानी निकाल दें जैसा मैंने किया हुआ है। और वापस हमारे आलू की तरफ, अब लाल होने शुरू हो गए हैं ये आलू। अब एक काम करते हैं, इसको निकालना शुरू करते हैं। खैर, अब ये जो पेस्ट है ये डालेंगे घी के अंदर या तेल के अंदर ये पेस्ट। तो ये लीजिए। अब इसके अंदर और क्या डालें, एक काम करते हैं, दही डालते हैं। दही और क्या डाला जाए, और नमक तो डालना ही पड़ेगा। और क्या डालेंगे, हल्दी। हल्दी ज्यादा नहीं। अब क्या करना है, अब अब ये मिक्स कर दिया। अब देखिए ये हल्दी मिल गई। अब क्या डालें, अब इसके अंदर डालने हैं ये चावल। क्या बात है, ये चावल इतने प्यार से जो हमने भिगोए हैं। अब इसके अंदर पानी, और अब ये जैसे ही पानी उबलने लगेगा तब इसके अंदर हम ये आलू डालेंगे। आलू डालकर मिक्स करेंगे और फिर पकेंगे चावल। तब तक आप क्या लिखते हैं, क्या कहते हैं हमसे। हम्म ये मेल आई है हमारे पास, कहां से? मलेशिया से। Hi Sanjeev, greetings from Malaysia. Call me Lisa, call me Sanjeev. I would appreciate if you can provide some simple and easiest recipe, specially for kids. बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर सब कुछ बनाया जा सकता है। जरूर ख्याल रखूंगा कैसे बनाना है, लेकिन अभी तो ये सिंपल recipe है। Have a good day chef, have a good day Lisa. Malaysia से, जी हाँ, आप कहीं पर भी हो जरूर हमें लिखें। ये बच्चों के लिए सिंपल रेसिपीज मैं कुछ एपिसोड बनाऊंगा आने वाले हफ्तों में, जिसमें बच्चों की recipe. और हाँ, यदि आप चाहें अपनी स्पेशल recipe जो बच्चों की हो, जो सिंपल हो, तो आप लिखकर भेजें, हम कोशिश करेंगे कि सबके साथ उसको शेयर करें। लीजा ठीक है ना? खैर जरूर लिखकर भेजें। चावल में डालते हैं ये आलू। आलू डालकर इसे हल्के हाथ से कर लिया मिक्स। अब क्या करना है, अभी तो आंच करते हैं धीमे, ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर पकने दें और बनेगा बढ़िया सा Varhadi Batata Bhat. काजू, ये जो कैश्यू नट है, इसे बिल्कुल ना भूलें। ऊपर से गार्निश करें और इसे परोसें गर्मा गर्म। अभी नोट करें इसकी गर्मा गर्म recipe और उसके बाद इसका गर्मा गर्म रिकैप। Varhadi Batata Bhat के लिए हमें चाहिए डेढ़ कप चावल पानी में भीगे हुए, दो आलू क्यूब्स में कटे हुए, एक चौथाई कप सूखा हुआ नारियल ग्रेट किया हुआ, एक बड़ा चम्मच सूखा हुआ धनिया, पांच बड़े चम्मच घी, दस काजू, एक इंच का टुकड़ा अदरक का बारीक कटा हुआ, चार हरी मिर्च कटी हुई, एक चौथाई गट्ठी हरा धनिया कटा हुआ, एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का, तीन चौथाई कप दही, नमक स्वाद अनुसार और एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसे बनाने के लिए एक पैन में नारियल और सूखा हुआ धनिया डालकर भून लें और इसे थोड़ा ठंडा कर लें। अब इसमें पानी, अदरक, कटी हुई हरी मिर्च, दालचीनी और कटा हुआ हरा धनिया डालकर इसकी पेस्ट बना लें। अब एक पैन में एक बड़ा चम्मच घी ले लें, इसमें काजू डालकर इसे तलें और इसे निकाल लें। इसी तरह से दो बड़े चम्मच घी में आलू को डालकर थोड़ा रंग आने तक तलें और इसे निकाल लें। अब बाकी बचे हुए घी को एक बर्तन में गर्म करें और इसमें तैयार की हुई पेस्ट डालकर भून लें।
अब इसमें डालें दही, नमक और हल्दी पाउडर और इन सब चीज़ों को भूनें और इसके साथ इसमें डालें पानी में भीगे हुए चावल और कुछ देर तक उसे भी हल्के हाथ से हिलाएं और भून लें। अब इसमें तीन कप पानी डालें और थोड़ा नमक डालकर इसे उबाल लें। अब इसमें डालें तले हुए आलू और हल्के हाथ से मिलाएं। अब इस पर ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर इसे पकने दें। जब चावल पक जाएं तब इसे निकालें और तले हुए काजू से सजाकर गर्मा गर्म परोसें।